ठीक है, अब जब हमारा x फर्दर रिवॉल्व करके फर्दर रिवॉल्व करता है और पाई बाई टू को अप्रोच करता है लेफ्ट हैंड साइड से, देन जो हमारा कॉस एक्स है वो ज़ीरो की ओर जाएगा, बट ज़ीरो से बड़ा ही होगा। देखो ये है ना ज़ीरो से बड़ा, तो ये ज़ीरो प्लस को अप्रोच करेगा। ठीक है, तो यहाँ सेक एक्स क्या होगा, सेक एक्स जो होता है वन अपॉन कॉस एक्स, और ये किसे अप्रोच कर रहा है, ज़ीरो प्लस को। तो सबसे पहले डिनोमिनेटर ज़ीरो को अप्रोच कर रहा है तो ये प्लस इन्फिनिटी को, ये इन्फिनिटी को जाएगा, और न्यूमरेटर हमारा पॉजिटिव है, डिनोमिनेटर ज़ीरो प्लस को, इसका मतलब ये भी पॉजिटिव है, तो ये किसे अप्रोच करेगा, प्लस इन्फिनिटी को। ठीक है, अब x जो है जैसे ही पाई बाई टू से आगे बढ़ा तो पाई बाई टू प्लस पर आ जाते हैं, तो देन कॉस एक्स क्या होगा बताओ। कॉस एक्स देखो x जैसे ही थोड़ा आगे बढ़ा पाई बाई टू से, तो कॉस एक्स अभी भी ज़ीरो है को अप्रोच करेगा, बट ज़ीरो से निगेटिव होगा, यहाँ पे तो बेस निगेटिव हो जाएगा ना। देन कॉस, कॉस एक्स किसे अप्रोच करेगा, this is approaching to, this approaches to zero minus. तो सेक एक्स क्या है हमारा, सेक एक्स है वन अपॉन कॉस एक्स। अब ये इस बार ये भी अगेन डिनोमिनेटर ज़ीरो को अप्रोच करा बट लेफ्ट हैंड साइड से, तो ये क्या होगा, ये अप्रोच क्या करेगा, माइनस इन्फिनिटी को। ठीक है, अब फिर फर्दर एक्स को बढ़ाओ, एंगल को बढ़ाओ, बढ़ाने के बाद अब पाई के क्लोज ले जाओ, मतलब x is approaching to pi minus, then cos x क्या होगा, बेस क्या हो रहा है, माइनस वन प्लस, बेस क्या होगा, माइनस वन से छोटा होगा, तो मैग्नीट्यूड वाइज छोटा होगा, तो मैग्नीट्यूड वाइज छोटा है तो क्या हो जाएगा, ये माइनस वन प्लस को करेगा। तो फिर क्या होगा, सेक एक्स क्या होगा, सेक एक्स हमारा वन अपॉन कॉस एक्स होता है, तो ये क्या हो जाएगा वन अपॉन, ये जो नंबर है, अब देखो माइनस वन को लेफ्ट से अप्रोच करे या माइनस वन को राइट से अप्रोच करे, नंबर तो होगा निगेटिव, तो ये जो हमारा होगा, जैसे अगर मैं, मैं माइनस वन प्लस बोला ना, तो ये प्लस, ये ऊपर तो पॉजिटिव नंबर है, नीचे निगेटिव नंबर, तो ऑन द होल ये नंबर क्या होगा, ऑन द होल ये नंबर जो होगा वो होगा निगेटिव। बट तुम ऐसे देखो, इसका वैल्यू किसे अप्रोच करेगा, इसका जो वैल्यू है वो कहाँ जाएगा, पाई बाई टू को अगर तुम पाई के लेफ्ट हैंड साइड से, पाई के लेफ्ट हैंड साइड से अप्रोच करोगे तो ये माइनस वन से छोटा होगा। देखो अभी तुम एक काम करो, ये माइनस को छोड़ दो, अभी वन और डिनोमिनेटर में एक ऐसा नंबर है, ये माइनस को अभी टाइम बिंग छोड़ दो, वन अपॉन, अगर मैं बोलूँ वन अपॉन ऐसा number one point zero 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 one, तो ये नंबर जो होगा ये क्या होगा, ग्रेटर देन वन होगा।
ठीक है, सॉरी ग्रेटर देन नहीं, लेस देन वन होगा, बिकॉज इस बार डिनोमिनेटर हमारा बड़ा है। तो अगर मैं माइनस लगा दूँ, तो मैं माइनस लगा दूँ, माइनस लगा दूँ तो one point zero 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 one, ये क्या होगा, ये नंबर लेस देन वन होगा, तो माइनस लगा दूँ तो ये ग्रेटर देन माइनस वन होगा, तो माइनस वन से बड़ा, तो माइनस वन से बड़ा इसका मतलब ये किसे अप्रोच करेगा, माइनस वन से बड़ा है तो माइनस वन से बड़ा, यहाँ पे माइनस वन है, यहाँ पे कुछ होगा तो माइनस वन प्लस को अप्रोच करेगा। ऐसे करके तुम सारे लॉजिक निकाल सकते हो। X is approaching to pi plus पे निकाल सकते हो, three pi by two minus पे, three pi by two plus पे, टू पाई प्लस माइनस पे निकाल सकते हो, ठीक है। तो डिफरेंट डिफरेंट क्वाड्रेंट में निकाल सकते हो, जो टेबल मैंने बताया है। अब अच्छा, इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग की बात कर ले, ठीक है। यहाँ पे सेक एक्स फंक्शन का वैल्यू क्या है, जीरो। यहाँ पे आया देखो पाई बाई टू माइनस पे क्या हो गया, पाई बाई टू माइनस पर हो गया ये प्लस इन्फिनिटी। यहाँ पर तो जीरो था, पाई बाई टू माइनस पे प्लस इन्फिनिटी, तो इंक्रीज किया ना। फर्स्ट क्वाड्रेंट में एक्स सेक एक्स क्या हो गया, इंक्रीज हो गया। कहाँ से कहाँ तक इंक्रीज हुआ, from zero to plus infinity. फिर यहाँ पे इंक्रीज किया, लेकिन जैसे ही ये पाई बाई टू से बाहर निकला तो कहाँ से निकला, माइनस इन्फिनिटी से। मतलब कि अगर तुम पाई बाई टू प्लस पे जाओगे तो क्या होगा, ये माइनस इन्फिनिटी पे जाएगा। और पाई बाई टू माइनस पे कहाँ जा रहा है ये, minus one, minus one plus पर। देखो पाई बाई टू प्लस पर है ये माइनस इन्फिनिटी देख लो, और पाई, पाई माइनस पर है minus one plus. Minus one plus बोलने का मतलब कि माइनस वन के क्लोज बट माइनस वन से बड़ा। तो माइनस इन्फिनिटी से अगर कोई नंबर माइनस वन की ओर जाता है तो क्या होता है, डिक्रीज करता है, सॉरी इंक्रीज करेगा ना। तो क्या हम बोल सकते हैं कि सेकेंड क्वाड्रेंट में जो हमारा सेक एक्स फंक्शन है वो माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन गया, इसका मतलब क्या हुआ, इंक्रीज किया। ऐसे ही लॉजिक तुम थर्ड क्वाड्रेंट में, फोर्थ क्वाड्रेंट में लगा सकते हो। तो अगर ऐसे काम करोगे तो ये फाइनल तुम्हें सेक एक्स फंक्शन, सॉरी ये मैंने कुछ सेक एक्स फंक्शन का ये कर्व आ जाएगा तुम्हें, ठीक है। अगर सेम लॉजिक लगाओगे तो सेक एक्स फंक्शन का कर्व आ जाएगा। देख लो जीरो प्लस पे क्या बोला था मैंने, यहाँ पे देख लो, इससे मिला लो, यहाँ पे जो भी हमने किया है ना उससे मिला लो। जीरो प्लस पे क्या बोला था, अगर एक्स जीरो प्लस पे है तो सेक एक्स क्या होगा, वन प्लस बोला था। तो देख लो एक्स का वैल्यू तुम थोड़ा सा आगे बढ़ाओ तो सेक एक्स का जो कर्व है वन से थोड़ा ऊपर नहीं है, है ना। फिर मैंने क्या बोला, पाई बाई टू माइनस पर सेक एक्स क्या बोला, प्लस इन्फिनिटी। तो देखो एक्स को अगर तुम पाई बाई टू के लेफ्ट हैंड साइड से ले जाओ तो देखो कॉस एक्स का वैल्यू कहाँ जा रहा है, प्लस इन्फिनिटी की ओर। फिर मैंने बोला पाई बाई टू प्लस पे क्या हो रहा है, माइनस इन्फिनिटी। अगर एक्स को तुम पाई बाई टू के राइट हैंड साइड से ले जाओ, देखो माइनस इन्फिनिटी से जा रहा है कर्व। फिर मैंने क्या बोला, पाई माइनस पे माइनस वन प्लस, तो देखो पाई माइनस, अगर तुम एक्स को पाई की ओर ले जाओ लेफ्ट हैंड साइड से तो कॉसेक एक्स फंक्शन का वैल्यू क्या है, माइनस वन से के राइट हैंड साइड पर है।
ठीक है, तो देख लो, मतलब माइनस वन से बड़ा है तो देख लो, पाई बाई टू को तुम लेफ्ट हैंड साइड से ले जाओ, तो देखो कॉस एक्स फंक्शन का वैल्यू क्या है, यहाँ पे देख लो, पाई पर तो क्या है माइनस वन है, पाई माइनस पर है माइनस वन प्लस, तो माइनस वन प्लस का मतलब क्या है कि पाई माइनस पर, अच्छा पाई माइनस पर माइनस वन के राइट हैंड साइड पे, तो माइनस वन के राइट हैंड साइड पे मतलब माइनस वन से बड़ा, बट यहाँ पे कुछ गड़बड़ हो रहा है, देख लो एक मिनट, इसको देखो यहाँ पे ये कुछ गड़बड़ हो रहा है। अगर हमने x को अप्रोच किया पाई माइनस पे, तो पाई माइनस का मतलब कि सेक एक्स की बात कर रहे हैं, कॉस एक्स का फंक्शन का, कॉस एक्स जो हमारा क्या है, देन कॉस एक्स जो फंक्शन है ना वो माइनस वन से छोटा है, मैग्नीट्यूड वाइज तो वन से छोटा है, बट साइन देखो, अगर मैं बोलूँ एक्स जो है वो वन से छोटा है तो माइनस एक्स क्या होगा, माइनस वन से बड़ा होगा, ठीक है, तो माइनस वन से बड़ा है, तो मान लो कि ये वैल्यू हमारा zero point minus zero point nine nine है, ये जो कॉस एक्स है ना बेस, इसको हमने minus zero point nine nine ले लिया, तो minus zero point nine nine जो है ये क्या हमारा ग्रेटर है ना माइनस वन से, क्योंकि minus zero point nine nine जो है माइनस वन के राइट हैंड साइड पे तो ग्रेटर है, तो कॉसेक एक्स कहाँ जाएगा, माइनस वन कॉस एक्स जाएगा ना, ठीक है। और सेक एक्स को मैंने क्या बोला, one upon minus one plus, अगर मैंने माइनस वन प्लस लिया है यहाँ पे, तो तुम ऐसे देखो, सिंपल से ऐसे देख लो, कॉस एक्स का वैल्यू क्या है, माइनस वन के राइट हैंड साइड पे, ठीक है, तो माइनस वन के राइट हैंड साइड पे, अच्छा ये यहाँ पे गड़बड़ हो गया ना, यहाँ पे माइनस वन के राइट हैंड साइड पे कोई भी नंबर उठा लो, माइनस वन के राइट हैंड साइड पे उठा लो, जैसे ये वन अपॉन है ना, जैसे minus one right hand side पे कोई नंबर उठा लो, माइनस वन के राइट हैंड साइड पे minus zero point nine nine ऐसा नंबर उठा लो, तो ये जो नंबर है ये मैग्नीट्यूड वाइज तो वन से बड़ा है ना, इसको प्लस कर दो तो डिनोम न्यूमरेटर क्या है, न्यूमरेटर ग्रेटर है, डिनोमिनेटर स्मॉलर है, तो मैग्नीट्यूड वाइज तो ये वन से बड़ा है, ठीक है। अगर कोई नंबर मैग्नीट्यूड वाइज वन से बड़ा है तो उसका निगेटिव क्या होगा, मैग्नीट्यूड वाइज वन से छोटा होगा ना, तो इसका मतलब ये जो नंबर है ये क्या होगा, अगर माइनस लगा दिया तो माइनस वन से छोटा होगा, तो माइनस वन माइनस होगा, ये ये प्लस लिख दिया था मैंने, यही गड़बड़ हो रहा था। ये नंबर क्या होगा, ये माइनस वन से लेफ्ट हैंड साइड पे होगा ना, लेस देन माइनस वन होगा ना, करके देख लेना कैलकुलेट। अब तुम देखो, अगर तुमने x को पाई के लेफ्ट हैंड साइड से ले गए तो देखो ये हमारा कहाँ जा रहा है, ये एग्जैक्टली इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट माइनस वन है, तो यहाँ पे क्लोज आ रहा है, y का वैल्यू यहाँ क्लोज आ रहा है, तो ये जो नंबर है ये माइनस वन से छोटा नंबर है ना, अगर इसके क्लोज तुम वैल्यू देखोगे तो यहाँ पे आएगा ना, तो माइनस वन से नीचे तो माइनस वन से छोटा नंबर है, तो ये भी वेरीफाई हो गया। ऐसे करके तुम three pi by two x is approaching to three pi by two plus, x is approaching to three pi by two minus, ऐसे करके देख सकते हो। तो इसका क्या मतलब है कि जब इस ग्राफ से देख लो, जब x हमारा है ना पाई बाई टू से पाई की ओर जा रहा है ना, तो हमारा जो सेक एक्स फंक्शन है वो माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन जा रहा है, तो माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन का क्या मतलब हुआ कि इंक्रीज किया। फिर जब x हमारा पाई से थ्री पाई बाई टू जा रहा है तो सेक एक्स फंक्शन का ग्राफ देख लो, माइनस वन से कहाँ चला गया, माइनस इन्फिनिटी, तो डिक्रीज हो गया। फिर थ्री पाई बाई टू पे तो डिफाइंड ही नहीं है। फिर x हमारा थ्री पाई बाई टू से टू पाई गया, मतलब कि कौन से क्वाड्रेंट में गया, फोर्थ क्वाड्रेंट में, तो सेक एक्स फंक्शन का ग्राफ क्या हो गया, पॉजिटिव इन्फिनिटी से वन आ गया, मतलब डिक्रीज किया। फिर x हमारा टू पाई से फाइव पाई बाई टू, तो ग्राफ तो रिपीट होने लगेगा, टू पाई से फाइव पाई बाई टू में वही होगा जो जीरो से पाई बाई टू के बीच में होगा, ग्राफ रिपीट करेगा। फिर फाइव पाई बाई टू से थ्री पाई बाई टू के बीच में वही होगा जो पाई बाई टू से पाई के बीच में होगा। सेम लाइन पे निगेटिव एक्स एक्सिस, ये निगेटिव नंबर पे देख लो, सेम आ जाएगा। ठीक है, ये बात आ रही होगी समझ में, आई होप तुम लोगों को ये जो मैंने एक्सप्लेनेशन किया। अब अगर समझने में कोई प्रॉब्लम है तो उसके लिए लिमिट तक का वेट करो, और अगर तुम्हें लगता है नहीं तो अभी टाइम बीइंग ग्राफ को रट जाओ, ग्राफ रट जाओगे तो भी काम चल जाएगा। अब ग्राफ कैसे ड्रॉ करेंगे सेक एक्स फंक्शन का, वो बताया जा रहा है तुम्हें। ऐसे एक लाइन हमने ड्रॉ किया, इसको बोल दिया एक्स एक्सिस, एक लाइन हमने ड्रॉ किया, इसको बोल दिया वाई एक्सिस। सेक एक्स कहाँ डिफाइंड नहीं होता है, जहाँ पे कॉस एक्स जीरो होता है। कॉस एक्स जीरो कहाँ होता है, पाई बाई टू के ऑड मल्टीपल पे। तो हमने पाई बाई टू पे, पाई बाई टू के ऑड मल्टीपल पे एसिम्प्टोट बनाना शुरू किया ऐसे।
ऐसे ये डॉटेड लाइन है। अब ये कर्व कैसे, एक ये ले लिया हमने प्लस वन वाला, यहाँ पे ले लिया माइनस वन वाला, कर्व ऐसे बनेगा यार सेक एक्स का। ये हमारा पाई बाई टू हो गया, ये थ्री पाई बाई टू हो गया, pi by two का odd multiple five pi by two, seven pi by two, this is minus pi by two, minus three pi by two, minus five pi by two. एक यू ऊपर देखो, पहला जो साइन में बना था ना वो जीरो से पाई बाई टू के बीच में बना था, यहाँ माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में बनेगा, ठीक है। दूसरा pi by two three pi by two के बीच में पाई, तो ये हमारा ऐसे बनेगा। पाई पर कॉस एक्स फंक्शन का वैल्यू क्या होता है, minus one, sorry cos x बोल रहा हूँ, सेक एक्स का। फिर थ्री पाई बाई टू और फाइव पाई बाई टू के बीच में क्या होता है, टू पाई। फिर यहाँ पे ये वन हो जाएगा, ऐसे कर बन जाएगा। फिर यहाँ पे माइनस वन, ऐसे एक बार उल्टा यू, एक बार, अ, सीधा यू। यहाँ पे सीधा बन गया तो यहाँ पे होगा minus pi minus two pi, यहाँ पे ऐसे सीधा बन गया तो यहाँ पे ऐसे, फिर एक बार माइनस टू पाई के क्रॉसपॉन्डिंग, फिर ऐसे करके। और जैसा मैंने बोला कि ग्राफ से हमें डोमेन रेंज सब कुछ पता चल जाता है, तो इस ग्राफ को अगर तुम्हें याद है तो डोमेन रेंज कहाँ पे ज़ीरो है, कहाँ पे नॉट डिफाइंड है, सब कुछ पता चल जाएगा। ये लाइन हो गया हमारा y is equals to one, ये लाइन हो गया हमारा y is equals to minus one, ठीक है। अब आ जाते हैं बच्चों लास्ट ग्राफ पे, डेट जो है हमारा cot x function, sorry cot x function क्या होता है, cos x upon sine x. तो सबसे पहले हम इसके डोमेन पर डिस्कस करते हैं। डोमेन क्या होगा, डोमेन के लिए हम लोग क्या करेंगे, ऑल रियल नंबर से उस एक्स को हटा देंगे जहां साइन एक्स जीरो हो रहा है, जहां डिनोमिनेटर जीरो हो रहा है। डिनोमिनेटर कहाँ जीरो होता है, एन पाई पे। तो ऑल रियल नंबर से हमने क्या किया, एन पाई को हटा दिया। देख लो, ऑल रियल नंबर से हमने एन पाई को हटा दिया, तो ये क्या हो गया, कॉट एक्स फंक्शन का डोमेन हो गया। Range already all real number होता है, ये ऑलरेडी बताया जा चुका है। अब जैसे टैन एक्स फंक्शन का पीरियड पाई होता था ना, वैसे इस कॉट एक्स फंक्शन का पीरियड भी पाई होगा।
ठीक है, क्यों होगा अभी ग्राफ से पता चल जाएगा, पाई के बाद ग्राफ रिपीट होने लगेगा। फिर cot function cot two n pi plus x, ये तो ऐसे ही लिख दिए, तो किसी भी TRIGONOMETRIC FUNCTION के लिए ट्रू है। फिर कॉट एक्स जीरो कहाँ होगा, कॉट एक्स जीरो कहाँ होगा, जहाँ कॉस एक्स जीरो होगा। क्यों कॉस एक्स जहाँ जीरो होगा वहाँ कॉट एक्स जीरो होगा, because cos x cot x के न्यूमरेटर में है, तो cot x is equal to zero implies cos x is equal to zero. Cos x कहाँ जीरो होता है, पाई बाई टू के ऑड मल्टीपल पे, ठीक है। फिर maximum value of cot x does not exist, plus infinity से ऑल रियल नंबर है तो इसका मतलब इसका रेंज क्या है, from minus infinity to plus infinity, तो एग्जिस्ट नहीं करेगा। मिनिमम वैल्यू भी एग्जिस्ट नहीं करेगा। कॉट एक्स नॉट डिफाइंड, कब होगा not defined, whenever sine x is zero, ये तो ऑलरेडी पता है कहाँ पे x is equal to n pi पे, तभी तो हमने x is equal to n pi को ऑल रियल नंबर से हटा दिया, तभी तो जाके कॉट एक्स फंक्शन का डोमेन निकला। हम किसी भी फंक्शन का डोमेन कैसे निकालते हैं, हम लोग किसी भी फंक्शन का डोमेन निकालने के लिए क्या करते हैं, उस ऑल रियल नंबर से उस एक्स को हटा देते हैं जिस एक्स पर वो फंक्शन डिफाइंड नहीं है। तो कॉट एक्स के लिए हम लोग ऑल रियल नंबर से किस एक्स को हटाएँगे, ऑल रियल नंबर से हम जहाँ पे साइन एक्स जीरो हो रहा है, साइन एक्स कहाँ पे जीरो हो रहा है, एन पाई पे, तो ऑल रियल नंबर से अगर हमने एन पाई हटा दिया तो फिर हमारा क्या हो गया, कॉट एक्स फंक्शन का डोमेन आ गया, ठीक है। अब ग्राफ की बात, तो फिर ग्राफ में वही काम, थोड़ा सा एनालिसिस कर लेते हैं, बाकी तुम खुद कर लेना, इसलिए कि अगर ज़्यादा करने का मतलब क्या है कि अगर मैं हर एक quadrantal angle पे प्लस माइनस पे एनालिसिस करूँ तो वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा और उसकी ज़रूरत भी नहीं है। रीज़न ये है कि अगर किसी को समझ में आ रहा है जो मैं बोल रहा हूँ तो फिर वो अगर मैंने माइनस पाई पे एनालिसिस कर लिया क्या हो रहा है, तो प्लस पाई माइनस पे कर दिया तो वो पाई प्लस पे भी कर सकता है, ठीक है। अब एक बार फिर देख लो, फिर आ जाते हैं हम लोग, एक यूनिट सर्कल हमने लिया, ठीक है, sorry this is the unit circle, sorry, ये हमारा हो गया एक्स एक्सिस, ये हो गया हमारा Y axis, this is the origin, ठीक है। अब ये बताओ कि यहाँ पे क्या होता है, साइन जीरो होता है, यहाँ पे साइन जीरो होता है, तो कॉट क्या होता है, कॉस अपॉन साइन। तो x is equal to zero पे, x का वैल्यू जीरो पे जो हमारा कॉट एक्स है वो डिफाइंड ही नहीं होगा, नॉट डिफाइंड। तो अगर हम x का वैल्यू थोड़ा सा आगे बढ़ाया हमने तो उस केस में देख लो क्या होने जा रहा है, ये कॉस एक्स क्या होगा बताओ? ऐसे हम बोले x is approaching to zero plus, then cos x जो होगा वो क्या होगा बताओ, कहाँ अप्रोच करेगा? कॉस एक्स देखो वो वन माइनस होगा, वन माइनस वन से लेफ्ट हैंड साइड पे होगा, बिकॉज ये वन है ना, वन से थोड़ा छोटा होगा कॉस एक्स, ठीक है। और साइन एक्स क्या होगा? Sine x is approaching to zero plus, देखो यही है ना परपेंडिकुलर साइन एक्स, तो वन से थोड़ा आगे बढ़ोगे तो ये जो हमारा क्या होगा, जीरो के बहुत क्लोज होगा बट पॉजिटिव होगा। तो कॉट एक्स क्या होता है? कॉट एक्स हमारा होता है cos x upon sine x. तो कॉट एक्स हो गया हमारा cos x upon sine x, ये किसे अप्रोच कर रहा है? वन माइनस को, ये किसे अप्रोच कर रहा है? जीरो प्लस को। तो ये भी हमारा पॉजिटिव नंबर है, ये भी हमारा पॉजिटिव नंबर है। तो सबसे पहले पॉजिटिव अपॉन पॉजिटिव तो पॉजिटिव हो गया। अब डिनोमिनेटर जीरो को अप्रोच कर रहा है तो इन्फिनिटी को जाएगा, तो ये कहाँ अप्रोच करेगा? कॉट एक्स प्लस इन्फिनिटी को। मतलब क्या है कि जीरो पे तो कॉट एक्स डिफाइंड नहीं है, लेकिन एंगल को हम जीरो से थोड़ा भी आगे बढ़ाते हैं तो कॉट एक्स का वैल्यू प्लस इन्फिनिटी हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम एंगल को बढ़ा के पाई की ओर ले जाते हैं, तो यहाँ पे एंगल होगा तो पाई बाई टू माइनस होगा। तो अगर मैं एक्स को अप्रोच कराऊं पाई बाई टू माइनस पे, देन कॉस एक्स जो होगा हमारा कहाँ जाएगा, देख लो जितना क्लोज जाएंगे, यही है ना हमारा बेस कॉस एक्स, ये कहाँ जाएगा जीरो प्लस को, एंड साइन एक्स कहाँ जाएगा वन माइनस को अप्रोच करेगा वन को लेफ्ट हैंड साइड से। तो कॉट एक्स क्या होगा हमारा cos x upon sine x, और कॉस एक्स किसको अप्रोच कर रहा है जीरो प्लस को, ये किसे अप्रोच कर रहा है वन माइनस को। अब एक बात बताओ, ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है। अब अगर न्यूमरेटर जीरो को अप्रोच करने लगे तो फ्रैक्शन क्या होगा, फ्रैक्शन भी जीरो को जाने लगेगा, बट पॉजिटिव अपॉन पॉजिटिव। ये वन माइनस देख के निगेटिव मत बोल देना, वन माइनस का मतलब क्या होगा, वन से छोटा नंबर, बहुत छोटा नंबर जो वन के लेफ्ट हैंड साइड पे है, तो वन से बहुत छोटा नंबर जो वन के लेफ्ट हैंड साइड पे क्या होता है, पॉजिटिव होता है, निगेटिव नहीं होता है। तो ये किससे अप्रोच करेगा, जीरो को। कहाँ से अप्रोच करेगा, जीरो को प्लस से या जीरो को माइनस से, वो देख लेते हैं। ये अप्रोच करेगा तुमको अगर pi by two minus zero plus से अप्रोच करेगा। क्यों? ये अप्रोच तो कर रहा है ना जीरो को, और ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव, तो ये फ्रैक्शन भी पॉजिटिव और अप्रोच कर रहा है जीरो को। मैं बोलूं कि एक नंबर जीरो को अप्रोच कर रहा है और पॉजिटिव है, इसका मतलब जीरो प्लस को अप्रोच कर रहा है।
ठीक है, ये आगे बात समझ में। अभी हमने कहाँ पे देखा, जीरो पे तो देखा कॉट एक्स डिफाइंड ही नहीं है, जीरो से आगे बढ़े तो देखिए कॉट एक्स हमारा कहाँ चला गया, positive infinity. Pi by two से पहले पहले देखा कि जीरो पे है, जीरो प्लस पे है कॉट एक्स, तो इसका मतलब कॉट एक्स क्या हुआ, डिक्रीज हो गया फर्स्ट क्वाड्रेंट में। जब एक्स हमारा जीरो से पाई बाई टू के बीच में है ना, तो कॉट एक्स हमारा प्लस इन्फिनिटी से जीरो के बीच में है, तो डिक्रीज हुआ ना। ठीक है, ये तो हो गया हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट पे एनालिसिस। अब आ जाते हैं सेकेंड क्वाड्रेंट पे देख लेते हैं। सेकेंड क्वाड्रेंट में क्या है, सेम लाइन पे तुम देख सकते हो, इसी यूनिट सर्कल को देखो, सेम है ना, यूनिट सर्कल को देखो। तो चलो मैं एक फ्रेश यूनिट सर्कल बना लेता हूँ। देखो ये फिर हमने ना एक, अब x हमारा ना अगर पाई बाई टू से थोड़ा आगे बढ़ा, मतलब ये एंगल x जो है ना, ये angle x pi by two से थोड़ा आगे बढ़ा, तो अब यहाँ पे बेस क्या हो जाएगा, बेस ही तो हमारा कॉस एक्स है, इसका मतलब x is approaching to pi by two plus, then cos x. देखो कॉस एक्स जो है बेस है वो जीरो के बहुत क्लोज है, बट जीरो से लेफ्ट हैंड साइड पे तो निगेटिव है, तो cos x is approaching to zero minus and sine x क्या होगा, ये परपेंडिकुलर क्या होगा, वन माइनस। ठीक है, तो कॉट एक्स हमारा क्या है, cos x upon sine x, ये किसे अप्रोच कर रहा है, जीरो माइनस को, ये किसे अप्रोच कर रहा है, वन माइनस को। अब देखो वन माइनस को कोई नंबर अप्रोच करेगा तो ये तो होगा पॉजिटिव और ये तो होगा निगेटिव, तो पॉजिटिव अपॉन निगेटिव होगा तो निगेटिव, तो ये अप्रोच करेगा जीरो को, because न्यूमरेटर जीरो को अप्रोच कर रहा है, तो cos x upon sine x zero को अप्रोच करेगा तो कॉट एक्स जीरो को अप्रोच करेगा, बट ये नंबर तो निगेटिव है ना, तो जीरो माइनस को अप्रोच करेगा। ठीक है, अब अगर मैंने एक्स को अप्रोच कराया पाई माइनस पर, ठीक है, तो पाई माइनस पे अगर मैंने एक्स को अप्रोच कराया, मतलब ये एंगल फिर ऐसे आया, ऐसे करके यहाँ पे, तो ये जो लाइन है ना ओपी रे, ये इस लाइन के क्लोज आने लगेगा, तो एंगल क्या होगा, पाई, पाई से छोटा बट पाई के बहुत क्लोज, तो देन कॉस एक्स क्या होगा, ये जो लाइन है अगेन कॉस एक्स क्या होगा बताओ, अप्रोच क्या करेगा, माइनस वन प्लस होगा या माइनस वन माइनस होगा? माइनस वन प्लस होगा ना, क्योंकि माइनस वन के मैग्नीट्यूड में देखो अगर कोई नंबर माइनस ये एक्स जो है मैग्नीट्यूड वाइज माइनस वन से बड़ा है, तो अगर कोई number magnitude wise minus one से बड़ा है उस पर तुम माइनस साइन लगा दोगे तो वो माइनस वन से बड़ा हो जाएगा। जैसे अगर मैं बोलूँ x zero point nine, sorry गलत बोल दिया मैंने, अगर कोई नंबर मैग्नीट्यूड वाइज वन से छोटा है तो उस पर माइनस लगा दोगे तो वो क्या हो जाएगा, फिर वो नंबर माइनस वन से बड़ा हो जाएगा। जैसे मैंने ज़ीरो पॉइंट नाइन नाइन बोला, ये मैग्नीट्यूड वाइज तो माइनस वन से छोटा है, है ना, बट अगर माइनस लगा दिया तो ये minus zero point nine nine ये तो माइनस वन से बड़ा है, zero point nine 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 ये क्या है, लेस है वन से, अगर माइनस लगा दिया तो ज़ीरो पॉइंट नाइन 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 ये ग्रेटर हो गया ना माइनस वन से। ये आगे बात समझ में। तो अब ये नंबर देखो, ये नंबर क्या होगा, ये जो हमारा बेस है ना, ये तुम ऐसे यहाँ पे तो वन है, ये एक्चुअल में ये माइनस वन है, यहाँ पे ये नंबर का वैल्यू क्या होगा, minus zero point nine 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 ऐसे, तो ये क्या होगा, माइनस वन से बड़ा होगा, तो ये हो गया माइनस वन प्लस। अब कॉट एक्स क्या होता है हमारा, कॉट एक्स होता है cos x upon sine x, ठीक है। अब ये हो गया कॉट एक्स हो गया cos x upon sine x. Cos x किसे अप्रोच कर रहा है, माइनस वन प्लस को। अच्छा, अब साइन एक्स पे तो हमने बात ही नहीं किया, साइन एक्स किसे अप्रोच करेगा, ऑब्वियसली बात जीरो को। देखो ये परपेंडिकुलर जीरो को जा रहा है और क्या हो रहा है, पॉजिटिव साइड पे भी है तो जीरो प्लस को, तो साइन एक्स किसे अप्रोच करेगा, साइन एक्स अप्रोच करेगा जीरो प्लस को। तो यहाँ पे ये जीरो प्लस को अप्रोच कर रहा है, तो देखो ये भी हमारा पॉजिटिव है और माइनस वन के राइट साइड पे जाओगे तो ये निगेटिव नंबर हो जाएगा और ये हमारा पॉजिटिव नंबर हो जाएगा। तो ऑन the whole ये जो फ्रैक्शन होगा cos x upon sine x जो कि कॉट एक्स के इक्वल है, ये निगेटिव होगा, बट डिनोमिनेटर जीरो को अप्रोच कर रहा है तो ये माइनस इन्फिनिटी को अप्रोच करेगा, ठीक है। अब जरा तुम बिहेवियर देखो, यहाँ पे मैंने क्या बोला, यहाँ पे मैंने जो ये लिया था ना, इसमें देखो एक्स जीरो पे तो डिफाइंड नहीं है, ठीक है। जैसे ही हम जीरो से आगे बढ़े तो कॉट एक्स का इसको मैं कर्व ड्रॉ करता हूँ इतने को देख के, चलो मैं ऐसे कर्व ड्रॉ करता हूँ कॉट एक्स का। देखो x is equal to zero पर तो देखो ज़ीरो पर तो डिफाइंड है नहीं, ठीक है, तो इसका मतलब ज़ीरो के क्रॉसपॉन्डिंग कर्व मिलेगा नहीं, ठीक है। अब अगर हम ज़ीरो से थोड़ा आगे बढ़े तो कॉट एक्स कहाँ जा रहा है, प्लस इन्फिनिटी, तो ज़ीरो से थोड़ा आगे बढ़े तो कॉट एक्स कहाँ जाएगा, ऐसे प्लस इन्फिनिटी। उसके बाद एग्जैक्टली पाई बाई टू पे कॉट पाई बाई टू क्या होता है, कॉट पाई बाई टू क्या होता है, कॉट पाई बाई टू होता है हमारा cos pi by two upon sine pi by two zero, तो एग्जैक्टली पाई बाई टू पे जीरो हो रहा है, बट पाई बाई टू से लेफ्ट हैंड साइड पे क्या हो रहा है, देख लो, पाई बाई टू से लेफ्ट हैंड साइड पे जीरो प्लस, देख लो यहाँ पे ऐसे कर्व आ जाएगा ये, देख लो पाई बाई टू पे जीरो हो गया। पाई बाई टू से अगर तुम लेफ्ट हैंड साइड पे जाओगे तो ये वैल्यू जो ग्राफ है ये जीरो से ऊपर है ना, तो जीरो प्लस पे जितना ही तुम पाई बाई टू के लेफ्ट हैंड साइड पे जाओगे ना कॉट एक्स का वैल्यू उतना ही कम होने लगेगा, बट रहेगा तो जीरो से बड़ा ही ना। यहाँ पे देख लो कॉट एक्स का वैल्यू जीरो से बड़ा है, यहाँ पे बड़ा है, तो जीरो प्लस को अप्रोच कर रहा है जो यहाँ पे बताया जा चुका है, ठीक है। अब आ जाओ यहाँ पे देख लो, अब उसके बाद अगर तुम पाई बाई टू प्लस करोगे तो कॉट एक्स का वैल्यू क्या हो रहा है, जीरो माइनस, मतलब कि जैसे ही तुम पाई बाई टू से थोड़ा आगे बढ़ते हो तो कॉट एक्स का वैल्यू जीरो के क्लोज होगा बट लेफ्ट हैंड साइड पे होगा। मतलब क्या हुआ कि वो मतलब ऐसे देखो कर्व होगा ऐसे, कैसे देखो, अगर तुम पाई बाई टू को राइट हैंड साइड से अप्रोच करते हो तो कॉट एक्स का वैल्यू क्या हो रहा है, यहाँ पे थोड़ा आगे बढ़ो तो ये कॉट एक्स का वैल्यू, यही तो पॉइंट है ना कॉट एक्स का वैल्यू, वाई कोऑर्डिनेट होगा कॉट एक्स का, तो क्या है जीरो के ये जो वाई ये मिल रहा है ना कोऑर्डिनेट, ये जो वैल्यू मिल रहा है कॉट एक्स का, यही ना कॉट एक्स का वैल्यू, ये क्या हो रहा है जीरो के क्लोज है बट निगेटिव है, जो यहाँ बताया जा रहा है। उसके बाद क्या है कि तुम पाई को लेफ्ट हैंड साइड से अप्रोच करोगे तो कॉट एक्स का वैल्यू माइनस इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा है। इसका मतलब क्या है कि अगर ये हमारा पॉइंट ऐसे है, ये पाई है, तो लेफ्ट हैंड साइड से अगर तुम एक्स को अप्रोच करोगे तो कॉट एक्स कहाँ चला जाएगा, माइनस इन्फिनिटी को, ऐसे। तो देखो जीरो से लेके हमने पाई फर्स्ट क्वाड्रेंट में और सेकेंड क्वाड्रेंट में कॉट एक्स का ग्राफ ड्रॉ कर लिया, ठीक है। तो ये हमारा कॉट एक्स फंक्शन का कर्व है, देख लो, ठीक है, ये देख लो जीरो से पाई के बीच में हमने ग्राफ ड्रॉ कर लिया। बाकी सेम लॉजिक कर सकते हो, पाई से two pi, zero to minus pi, देखो जीरो से पाई के बीच का कर्व, फिर पाई से टू पाई के बीच का कर्व, तो तुम देखो जीरो से पाई और पाई से टू पाई, ये कर्व को देखो कॉट एक्स फंक्शन का ग्राफ जो है ना रिपीट होने लगेगा। तो कॉट एक्स फंक्शन का ग्राफ रिपीट होने लगेगा, इसका मतलब कॉट एक्स का वैल्यू रिपीट होने लगेगा, वैल्यू रिपीट होने लगेगा, इसका मतलब कि कॉट एक्स फिर क्या हो जाएगा हमारा, कॉट एक्स जो है हमारा आ, उसका पीरियड क्या हो जाएगा, पाई हो जाएगा। अब इस कर्व को तुम देख लो, इस कर्व को तुम्हें रट जाना है। इस कर्व का एसिम्प्टोट लाइन क्या है, जहाँ पे कॉट एक्स डिफाइंड नहीं है। कॉट एक्स कहाँ डिफाइंड नहीं है, जहाँ साइन एक्स ज़ीरो है। साइन एक्स कहाँ ज़ीरो है? पाई के इंटीग्रल मल्टीपल पे, पाई पे, टू पाई पे, माइनस पाई पे, माइनस टू पाई पे। तो जिस जिस पर डिफाइन नहीं है उस उस पॉइंट पे हमने क्या कर दिया, एसिम्प्टोट बना दिया। वो देख लो एसिम्प्टोट बना है, ठीक है। Minus pi, minus two pi, minus three pi, इन सब पे एसिम्प्टोट है। और ये हमारा कर्व हो गया। याद कैसे रखेंगे? याद रखने के लिए मैंने क्या बोला, याद रखने के लिए मैंने ऐसे बोला कि कैसे कर्व ड्रॉ करेंगे। ये हो गया हमारा एक्स एक्सिस, ये हो गया वाई एक्सिस। एसिम्प्टोट बनाएँगे कहाँ पे, जहाँ पे साइन एक्स डिफाइंड नहीं है। ऐसे ऐसे बना लो। और ये ज़ीरो हो गया, ये पाई हो गया, ये टू पाई हो गया, ये थ्री पाई हो गया, ये फोर पाई हो गया, ये माइनस पाई हो गया, this is minus two pi, this is minus three pi. Curve हमारा दोस्त ऐसे चलेगा, ये पाई बाई टू है ना, कर्व हमारा ऐसे आएगा, pi by two plus two pi, three pi by two, curve हमारा ऐसे आएगा, two pi plus three pi by two, five pi by two, ऐसे कर्व चलेगा। Three pi plus pi by two, seven pi by two. फिर यही सेम कर्व, ये पॉइंट हो जाएगा माइनस पाई बाई टू, ये, ये हमारा हो गया pi by two, three pi by two, ये हो गया minus three pi by two, minus five pi by two and so on. ठीक है, ये समझ में आ रही होगी बात। तो हमने अपने TRIGONOMETRIC FUNCTION का जो मतलब एक कहा जाए जो मेजर पोर्शन है जिसमें अंडरस्टैंडिंग वाली जो बात है, जहाँ पे हमें समझना है, उसको हमने कंप्लीट कर लिया है। ठीक है, अब क्या करना है, कुछ मैं फॉर्मूलाज अब आगे क्या करना, हमें कुछ आइडेंटिटी हम लोग पढ़ेंगे, उस आइडेंटिटी पे बेस्ड क्वेश्चन करेंगे। इंपॉर्टेंट क्या है कि जितने भी आइडेंटिटीज है, जब ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा तो उन सारे फॉर्मूला का लिस्ट मैं इकट्ठे मतलब तुम लोगों को सेंड कर दूँगा या फिर देख लेना। मैंने इस पे यूट्यूब पे ये मैं एक सारे फॉर्मूला का लिस्ट जो पीडीएफ है उसी में इंक्लूड कर लूँगा, तो इकट्ठे सारे फॉर्मूला लिख दूँगा। तो फॉर्मूला याद करना इंपॉर्टेंट है, जो मेन कंसेप्ट था जहाँ समझना था वो कंप्लीट है। अब हम लोग क्या करेंगे, आइडेंटिटी डिराइव करेंगे, उसके बाद आइडेंटिटी पे रिलेटेड क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है।